सो हाई फ्रेंड्स, अब हम देख लेते हैं कन्वर्ट hexadecimal to binary. तो hexadecimal से binary में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको क्या यूज़ करना पड़ेगा, एट फोर टू वन वाला कॉन्सेप्ट यूज़ करना पड़ेगा। आप पहले एट फोर टू वन लिख देना है, उसके बाद कैसे लिखना है, जो ये वैल्यू दे ए, ये बी, ये सी, सी के बाद ऐसा डॉट जो कि हमारा रिप्रेजेंट रहता है कि इसके बाद डॉट रहता है और हमको याद रहता है, इसलिए ये डॉट कर देने का, बाद में डी ई एफ, तो ऐसा लिख देंगे। अभी ए मतलब क्या, ए मतलब दस। आपको ये पता होना चाहिए कि जो भी हम हेक्सा में, हेक्सा में ज़ीरो टू एफ तक वैल्यू आती है और उसमें दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, उसको हम A B C D E F से डिफाइन करते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए पहले। तो ये हमारा ग्यारह, ये हमारा बारह, तेरह, चौदह और ये पंद्रह हो गया। तो अभी दस कब मिलेगा, आठ प्लस दो, ये आठ और उसमें दो ऐड करेंगे तो दस मिलेगा, बाकी ये तो ज़ीरो ही रहेगा। अभी ग्यारह क्या मिलेगा, आठ और दो दस प्लस वन तो ग्यारह मिलेगा। बारह कब मिलेगा, आठ और चार बारह हो जाएगा, ये दोनों का एडिशन एट प्लस फोर, तो इधर मैंने लाइन बना देता हूँ, और ये दो तो ज़ीरो ही रहेगा। तेरह कब मिलेगा, आठ प्लस चार बारह, बारह में एक ऐड करते हैं तो तेरह, तो हमको तेरह मिल गया, इधर ज़ीरो क्योंकि दो का कुछ काम नहीं है। अभी चौदह कब मिलेगा, आठ प्लस चार बारह, बारह में दो ऐड करते हैं तो चौदह, तो ये हमारा ज़ीरो हो गया। और पंद्रह कब मिलेगा, eight plus four twelve, twelve plus two fourteen, fourteen plus one पंद्रह, तो फिफ्टीन, ऐसा हमको मिल गया। तो अभी इसको लिखते कैसे, सिंपली ऐसे ऐसे ही लिखते जाना है। तो पहले हमारा आया वन जीरो वन जीरो, उसके बाद आया one zero one one, one zero one zero, उसके बाद वन जीरो वन वन, उसके बाद one one zero zero, one one zero zero, लेकिन इसके बाद डॉट है, ये आपने देखा ये डॉट रिप्रेजेंट करता है, तो इधर आपको डॉट लिख देना है। उसके बाद one one zero one, one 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 zero, one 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 zero, और उसके बाद one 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 one, one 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 one, तो ये हमारा आ गया binary में। कुछ भी नहीं है, सिंपल ही जाना है, ऐसे ऐसे ही जाना है, कुछ भी नहीं करना। और ये रिप्रेजेंट करता है कि ये बीच में डॉट है। I hope you understand this video. If you enjoy this video, like and subscribe my channel Infinite Knowledge. Thanks for watching.